नमस्कार, मैं हूं सुनील बोबी और हमारे साथ हैं वरिष्ठ पत्रकार उपेंद्र कश्यप। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं पंचायती राज व्यवस्था पर, जिसमें आज वार्ड सचिव जो हैं ग्यारहवें दिन धरना पर पटना गर्दनी बाग में बैठे हुए हैं। कल जब मीडिया के कुछ लोगों ने सम्राट चौधरी, पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी से बात करना चाहे तो हाथ जोड़कर आगे बढ़ गए। हम आपसे जानना चाहेंगे सर कि जो पंचायती राज व्यवस्था में वार्ड सचिवों का जो मैटर है, वो मांग रख रहे हैं, तीन सूत्री मांग है उनका। पहला मांग है कि हमें मानदेय जो काम किया उनका वेतन मिलना चाहिए, और दूसरा है कि स्थायीकरण, और तीसरा है सरकारी कर्मचारी का दर्जा। तो काम किया है तो उनको वेतन मिलना चाहिए कि नहीं?
उन लोगों की मांग सही है और लगातार उन लोग इस बात को रखते रहा है कि हमने काम किया है तो दाम दीजिए। अगर किसी से आप काम कराते हैं तो स्वाभाविक है कि उसका हक तो उसको मिलना चाहिए। लेकिन ये सरकार का
विपक्ष के द्वारा लगातार आवाज़ उठाए जा रहे हैं, तो क्या आपको लगता है कि विपक्ष के द्वारा उठाए गए मांगों को सरकार मानेगी?
मानना तो चाहिए। अगर सरकार नहीं मानती है तो वार्ड सचिव आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि जो पंद्रह जनवरी के बाद वार्ड कार्यान्वयन समिति का गठन होना शुरू होगा तो संभव है कि उसमें इन लोगों को हटा दिया जाए।
तो हटा दिया जाएगा, लेकिन एक तरफ और पत्र निकला हुआ है कि नए ढंग से चयन करने के लिए। तो एक तरफ पत्र निकला है कि नए ढंग से आप चयन कीजिए, और दूसरे तरफ इनका आंदोलन है।
सरकार के द्वारा जो पत्र जारी किया गया है उसमें साफ कहा गया है कि क्रियान्वयन समिति का गठन वार्ड सचिव समेत करना है। तो सीधी सी बात है कि आपको बिना कहे हुए कि हम आपको हटा रहे हैं, वार्ड सचिवों को सरकार ने हटा दिया है।
तो ऐसा लगता है कि पंचायती राज व्यवस्था में जो नया गठन होगा 2022 में, तो वार्ड सचिव के रहने से क्या पंचायत या वार्ड का विकास हो पाएगा?
सचिव तो हर हाल में चाहिए ही, चाहे उसका नाम आप कुछ भी दीजिए, लिखा पढ़ी कौन करेगा। पंचायत में अब करोड़ों रुपए की योजनाएं आ रही हैं, तो जब उसका विकास होगा तो जब पैसे खर्च होंगे तो लिखना पढ़ना तो पड़ेगा, उसका हिसाब किताब तो रखना पड़ेगा, और कोई भी अगर उसका हिसाब रखेगा तो उसको सचिव रखना पड़ेगा।
वार्ड सचिवों का तर्क है कि जिस प्रकार से आंगनबाड़ी का अन्य लोगों का गठन हुआ है, चयन हुआ है, उसी प्रकार से हम लोग का भी चयन हुआ है, तो इसमें कुछ अंतर आपको लगता है?
अंतर नहीं है, लेकिन सरकार की अब नीति है तो क्या किया जा सकता है। दो साल के लिए उनका चयन हुआ था, अस्थायीकरण की बात नहीं आई थी। अब दो साल के बाद भी अगर क्रियान्वयन समिति का पुनर्गठन हो रहा है तो वार्ड सचिवों को पुनः रखा जा सकता था, इसमें बहुत बड़ी बात नहीं थी। सवा लाख व्यक्ति को आप दो साल से परिश्रम करवाए, चार साल से दो साल के लिए चयन किए, और सवा लाख व्यक्ति को चार साल आप खटाए, और अब कह रहे हैं कि आप घर जाइए, पैसा नहीं देंगे, तो ये तो अन्याय है ना, अनर्थ है ये।
देखिए, जैसा कि बीते दिन सम्राट चौधरी से जब मीडिया कर्मियों ने पूछा, पूछने की प्रयास किया कि वार्ड सचिव जो हैं लगातार 10-11 दिनों से धरना पर बैठे हुए हैं अपनी मांगों को लेकर, तो वह हाथ जोड़कर आगे बढ़ गए हैं। तो अब क्या आपको लगता है कि सरकार उनके सामने झुकेगी या उनके सामने, सरकार के सामने वार्ड सचिव झुकेंगे?
देखिए, Nitish kumar की सरकार है तो सरकार तो जिद्दी है, मुखिया ही जिद्दी हैं, माने जाते हैं कि Nitish kumar जिद्दी हैं, जब सचिव ने उनका लेटर जारी कर दिया है कि वार्ड सचिव समेत क्रियान्वयन समिति का गठन किया जाए, तो मुझे उम्मीद नहीं है कि उन वार्ड सचिवों की पुनर्वापसी होगी जो सवा लाख की संख्या में है और चार बरस से खट रहे हैं। यह दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है, उनको रखा जाना चाहिए था, लेकिन सरकार तो सरकार है। हम आप आलोचना कर सकते हैं, प्रशंसा कर सकते हैं, सलाह दे सकते हैं, मानना नहीं मानना सरकार का काम है।
चलिए, चलते चलते देखें कि उनको जो काम किए हैं तो वेतन की मांग कर रहे हैं, तो मांग होना चाहिए कि नहीं, कि मानदेय मिलना चाहिए कि नहीं उनको?
एकदम मानदेय मिलना चाहिए और अस्थायीकरण भी होना चाहिए। आप किसी व्यक्ति को चार साल अगर काम कराते हैं तो उस चार साल के बाद वो दूसरा काम करने लायक आमतौर पर अधिकतर आबादी ऐसी है, अधिकतर ऐसे लोग हैं जो दूसरा काम फिर नहीं कर पाते हैं। तो चार साल आप किसी से काम करा करके और छोड़ दीजिएगा, ये अनुचित है, मानवता के विरोधी काम है ये।
चलिए, काम किया है तो वेतन मिलना चाहिए। आप हमारे साथ जुड़े रहिए, देखते रहिए। इस तरह से पंचायती राज व्यवस्था या अन्य चीज़ों पर जो मुद्दा, जो गर्म ज्वलंत मुद्दा है, उन मुद्दों पर विचार के लिए हमारे साथ पूरी टीम बनी हुई है। लगातार बने रहिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।